अब तक हमने चरो वाले व्यंजकों के बारे में पढ़ा, कुछ उधारनों से हमने इन्हें अच्छे से जाना, लेकिन व्यंजकों से जुड़ी कुछ मिथ्याधारनाई जरूर होती है, जो इन्हें समझने में कठिनाई उत्पन्न करती है, आईए इन्हें दूर करें व्यंजकों से संबंदित मिथ्याधारना है, मिथ्याधारना एक, सवाल, मनु की आईउ एकस साल है, हर्ष से मनु दो साल छोटा है, हर्ष की आईउ के लिए व्यंजक क्या होगा? X-Rin2 या X-Dhan2 कई बार दी जानकरी को जैसे पढ़ा जाता है वैसे ही चरो के पदों में लिखा जाता है इस समझ से जवाब प्राप्त होता है X-Rin2 जो कि एक गलत जवाब है यहाँ X-Dhan2 सही जवाब है सही व्यंजग पाने के लिए दी हुई जानकरी को समझना बहुत ज़रूरी होता है जैसे यहाँ मनू की आयू और हर्ष की आयू के लिए सार्णी बना सकते है जब मनू एक साल का होगा तब हर्ष तीन साल का होगा जब मनु दो साल का होगा तब हर्ष चार साल का होगा और इसी तरह सारनी को आगे बढ़ाया जा सकता है संख्याउं में संबंद देखकर यह बताया जा सकता है कि हर्ष की आयू मनु की आयू से 2 से अधिक है इस समझ से दिये सवाल का सही जवाब प्राप्त होगा X धन 2 मिध्यधार्णा 2 सवाल 4X के लिए मान 3 से 5X का मान प्राप्त करे 53, 15 कई बार 4 का मान पता होने पर व्यंजक का मान प्राप्त करना हो तो गुणन किये बिना X को 3 से बदल दिया जाता है इस समझ से त्रेपन यह गलत जवाब प्राप्त होता है चर का मान व्यंजक में रखते समय पहले लिखी संक्या के साथ इस मान का गुणन किया जाता है इस समझ से सही हल प्राप्त होता है 15 मिध्यधार्णा 3 सवाल 2X धन 4 को हल करने पर क्या प्राप्त होगा? 6, 6X या इसका मान प्राप्त नहीं किया जा सकता चरो का अर्थ ठीक से न समझने के कारण चर के लिए प्रयोग किये अक्षर को नजर अंदास किया जाता है और दिये व्यंजक का मान 6 या फिर 6X प्राप्त किया जाता है यह गलत समझ है चरो वाले व्येंजकों जैसे 2X धन 4 का मान प्राप्त नहीं किया जा सकता अगर चर का कोई निश्चित मान दिया हो तभी इन व्येंजकों का मान प्राप्त किया जा सकता है मिथ्यधार्णा 4 सवाल निम्न में से कौन सा व्येंजक समान नहीं है सभी व्यन्जकों में गुणन के चिन्न का प्रयोग हुआ है सिवाई 5M बटे 2 के इस समझ के कारण जादा तर 5M बटे 2 यह जवाब दिया जाता है जबकि यह एक कलत समझ है इसी तरह दो से विभाजन यानि दिविशन एक बटे 2 से गुना होता है यह न पता होने के कारण ओप्षन 2 जवाब दिया जाता है यह भी एक कलत समझ है गुणन के क्रम विनिमेता गुणधन यानि कम्यूटेटिव प्रोपर्टी ओफ मल्टिप्लिकेशन की समझ न होने के कारण यहां ओप्षन्स एक दो और चार का मान समान है लेकिन पांच बटे 2 गुना एम बटे 2 में दो बार दो से विभाजन होने के कारण इसका मान इनके बराबर नहीं है इसलिए सही जवाब है पांच बटे 2 गुना एम बटे 2 आशा करते हैं इस वीडियो से आपके कई मिध्याधार्णाएं दूर होई होगी और व्यांजक के अच्छे समझ बन गई होगी गई होगी